पिछले 26 गंटों से मुस्लिम महलों में एक ही बात की चर्चा हो रही है हर तरफ सिर्फ और सिर्फ एक ही शब्द सुनाई दे रहा है और वो शब्द है वक्त शुक्रवार को वक्फवा आक्ट 1995 को लेकर पहली बार राजसभा में वोटिंग हुई जिसके फक्ष में तरफ पन वोट पड़े तो विरोध में 32 वोट पड़े वक्फवा आक्ट 1995 को लेकर अब मोदी विरोधी आक्टिव होने वाले हैं माइनॉरिटी पर जल्म की बात कहकर शोर मचाने वाले हैं 2024 में लोकस्वा चुनाव होने वाला है चुनाव में ये एक बहुत बड़ा मुद्दा होने वाला है लेकिन ये वक्फ आक्ट 1995 है क्या इसकी पूरी डीटेल इस रिपोर्ट में मैं आपकी अनुमती से देर शेत में वक्फ वोड अदिनियम 1995 को निरस्त करने के लिए सरकारी संपत्यों पर दावा फंड का बेजा इस्तमाल ये वो बड़े गंभीर आरोप है जिने लेकर वक्फ वोड पहले भी सवालों के घेरे में था और आज भी है और इसलिए वक्फ वोड अक्ट 1995 को पूरी तरह से खप्म करने की मांग हो रही है बीजेपी के वरजसभा सांसच हरनाथ सिंग ने बकाइदा शिकायतों, सबूतों और आरोपों के साथ सदन में अपनी बाते रखी और इस एक्ट को निरस्ट करने की डिमांड की वक्प वोड जैसा की नाम से ही साथ होता है कि ये बोड मुस्लिम समुदाय से जुड़ा है दरसल ये बोड मुस्लिम समुदाय के उध्थान और विकास के लिए काम करता है लेकिन वक्प जो काम करता है उसकी हकीकत कुछ और ही है रेल्वेय रक्षा के बाद वक्प बोड के पास जमीन का तीसरा बड़ा स्वामित्व है यानि सरकार के बाद सबसे जादा संपत्ती का मालिक वक्व बोड है आंकडों में संपत्ती जानकर आपके होश उड़ जाएंगे सच्चर कमिटी के रुपोर्ट के मुताबिक साल 2006 में बोड के पास 4.9 लाख पंजुकरत और 6 लाख एकड़ भूमी पर मालिकाना हक था साल 2020 में ये आंकड़ा 6,16,732 पंजुकरत संपत्ती के पार हो गया जिसकी कीमत करीब 1,20,000 करोड है अब ये संपत्ती कहां से आई उसकी इंसाइड स्टोरी समझने के लिए पहले आपको वक्प का मतलब समझना होगा वक्प अर्बी भाषा का शब्द है जसका अर्थ होता है अल्लाह के नाम पर धार्मे कामों के लिए दान की गई संपत्ती जो पैसे या पर संपत्ती भी हो सकती है और इसलाम धर्म में किसी इंसान का धर्म के लिए किया गया किसी भी तरह का दान वक्प कहलाता है इसके अलावा अगर किसी संपत्ती को लंबे वक्त तक धर्म के काम में इस्तमाल किया जा रहा हो तो उसे भी वक्प माना जा सकता है साथी संपत्ती वक्व को देने के बाद वापस नहीं ली जा सकती वक्व बोट पर इसी बात का बेजा फायदा उठाने के आरोप लगते हैं ये बात सिर्फ इतनी नहीं है वक्व बोट को सरकार से जो अनुदान मिलता है वो भी कोई छोटी मोटी रकम नहीं है केंदर सरकार के और से सेंटरल वक्प काउंसिल को साल 2016-2017 में 280, 2017-2018 में 1218, 2018-2019 में 1495, 2019-2020 में 1490, रुपे का अनुदान मिला वहें 2020-2021 में 300 लाख अनुदान के रूप में मिले वक्पोड को जिस तरीके के असीमित अधिकार मिले हुए हैं, उसके कारण वक्पोड में जिस तरीके का प्रहष्टाचार हुआ है, इस एक्ट के कारण वक्पोड की जमीनों में जिस तरीके का इजाफा हुआ है, बढ़ोतरी हुई है, विद्धी हुई है, उसमें मुझे रस्त करना बहुत आवश्यक है। सामने ला करके भारती भारत की जलता के समक्ष सामने ला करके इसको निरस्त करना चाहिए। सामने मिलने के बाद भारत के बटवारे से पाकिस्तान नया देश बना। उस वक्त जो मुसल्मान भारत छोड़कर पाकिस्तान चले गए उनकी जमीनों को वक्व संपत्ती खोशित कर दिया गया। साल 1950 में हुए नहरू लियाकत समझाते में तै हुआ कि विस्थापित होने वाले लोगों का भारत और पाकिस्तान में अपनी संपत्ती पर हक बना रहेगा। वो अपनी संपत्ती बेच सकेंगे। लेकिन पाकिस्तान में हिंदों की छोड़ी जमीन, घर और अन्य प्रॉपर्टी पर वहां की गौवर्मेंट और स्थानी लोगों ने कबजा कर दिया। लेकिन भारत के तत्काली इन प्रधान मंतुरी जवाहर लाल नहरू ने कहा कि यहां से पाकिस्तान गए मुस्लिमों की संपत्ती पर कोई हाथ नहीं लगाएगा। कुछ जमीन को शत्रू यानिकी एनिमी प्रॉपर्टी बताकर उस पर सरकार ने अधिकार कर दिया था। 1995 में इसमें बदलाव हुआ था। फिर 2013 में भी इस एक्ट में कुछ और संचुथन किये गए। जब कोई मुस्लिम अपनी संपत्ती या पैसा दान करता है तो उसका रख रखाव कौन करेगा। देश में एक सेंटरल वक्फ बोर्ड और 32 स्टेट बोर्ड हैं। वक्फ बोर्ड में एक वकीर, एक विधायक, एक सांसर, एक टाउन प्लानर, एक आईयस ओफिसर, एक स्कॉलर और एक प्रबंधक होते हैं। वक्फ एक्ट के मताबक ये सभी के सभी मुस्लिम होगे। हर स्टेट में शिया और सुनने वक्फ बोर्ड हैं। ये उन प्रापटीज का रख रखाव करते हैं और उनसे होने वाली इंकम का इस्तमाल करते हैं। देश भर में बने कब्रस्तान वक्फ भूमी का ही हिस्सा होते हैं। इनका रख रखाव और आयपर नियंत्रण वक्फ बोर्ड का ही होता है। हर जगा तरीका एक है। जब भी कोई सवाल उठाए तो मजभब को आगे रख दो। कोई सवाल उठाए तो माइनरजी को दबाने की आवास बुलंद कर दो। आपको एके केस टड़ी करनी होगी। बता दिया जाता है। साल दोहजारी कीस में दिल्ली वक्फ बोर्ड ने हाई कोट में याचिका दाखिल की थी। याचिका में कहा गया था कि ऐसे छे धार्मिक स्थल हैं जो सेंट्रल विस्टा री डेवलप्मेंट प्रोजेक्ट के तहत आने वाले एरिया के अंदर या उसके आसपास आते हैं। वक्फ बोर्ड ने कहा कि इन छे संपत्यों में से पांच तो मस्जित हैं जो सौ साल पुरानी हैं।